हेलो दोस्तों, ऑनलाइन फार्म में आपका स्वागत है। Rajendra Prasad central agriculture university lower divisional clerk और जूनियर अकाउंट क्लर्क का शॉर्ट लिस्ट जारी कर दिया गया दोस्तों। और आपके चैनल ऑनलाइन फार्म पर लगातार मॉक टेस्ट चल रहा है। आज मॉक टेस्ट का है सत्ताईसवां दिन, ठीक है, आज सत्ताईसवां मॉक टेस्ट है, ठीक है दोस्तों। और आज लेकर आए हैं संपूर्ण प्रश्नों की विस्तृत व्याख्या के साथ हिंदी व्याकरण के 40 प्रश्न, ठीक है दोस्तों। तो बस एक सपना, गवर्नमेंट जॉब हो अपना। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा rpcau से संबंधित पल पल की अपडेट के लिए, ठीक है दोस्तों। और आप लोग टेलीग्राम से जरूर जुड़िए दोस्तों। टेलीग्राम का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और टेलीग्राम पर आपको सारे पीडीएफ उपलब्ध होते हैं बिल्कुल फ्री, ठीक है दोस्तों। तो वहाँ पर जरूर जुटिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, अरब का अनेकार्थी शब्द नहीं है। ऑप्शन ए है यात्री, बी है इंद्र, सी है सौ करोड़ और डी है घोड़ा, ठीक है दोस्तों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा यात्री, यानी ए आंसर इसका बिल्कुल करेक्ट है। अनेकार्थ शब्द नहीं है पूछा हुआ है, ठीक है दोस्तों। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों। आज जो है जनरल नॉलेज का जो 20 प्रश्न होता है, आज पीडीएफ बनाने में लेट हो गया था इसलिए नहीं बना पाया, कल से वो भी आएगा, ठीक है दोस्तों। और साथ में इसका जो है आंसर की के साथ आपको कल पीडीएफ मिलेगा, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि टोटल जो है हिंदी व्याकरण है और इम्पोर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला देखिएगा, अरुण। अरुण का अनेकार्थी शब्द नहीं है। ऑप्शन ए है सूर्य, बी है साधु, सी है लाल और डी है सूर्य का सारथी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी साधु इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए तीन नंबर देखिएगा दोस्तों, तीन नंबर देखिएगा, अर्थ का अनेकार्थी शब्द है। इसमें अनेकार्थी शब्द बताना है दोस्तों। ऑप्शन ए है मतलब, बी है आशय, सी है अभिप्राय और डी है उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अर्थ का अनेकार्थी शब्द क्या है? उपयुक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों। रामदीन धीरे धीरे जा रहा था, इस वाक्य में धीरे धीरे कौन सा अव्यय है? अव्यय बताना है दोस्तों। चलिए ऑप्शन देखिए, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और निपात। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा क्रिया विशेषण। रामदीन धीरे धीरे जा रहा था, इसमें धीरे धीरे क्या है? क्रिया विशेषण है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अरे जरा इधर तो आ, वाक्य में कौन सा अव्यय है? ऑप्शन ए है परिणामवाचक, बी है प्रश्नवाचक, सी है विस्मयादि बोधक और डी है कालवाचक, ठीक है दोस्तों। इसका आंसर क्या हो जाएगा? विस्मयादि बोधक। क्या हो जाएगा? विस्मयादि बोधक, यानी सी आंसर बिल्कुल सही है।
चलिए दोस्तों छठवां देख लीजिएगा, तुम इस तरह बातें करते हो मानो मेरे मालिक हो, इस वाक्य में अव्यय कौन सा है? ऑप्शन ए है समुच्चय बोधक, बी है साधनवाचक, सी है तुलनावाचक और डी है व्यतिरेक वाचक। ठीक है, तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा समुच्चय बोधक। क्या हो जाएगा? समुच्चय बोधक, यानी ए आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तुम्हारे सिवा मेरा और कौन है, वाक्य में अव्यय है। ऑप्शन ए है परिणामवाचक, बी है उद्देश्यवाचक, सी है व्यतिरेकवाचक और डी है निषेधवाचक। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? व्यतिरेकवाचक। क्या हो जाएगा? व्यतिरेकवाचक, बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है। चलिए आठ नंबर देखिएगा, अ उपसर्ग से बना शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए है अचेत, बी है अनुज, सी है अवतार और डी है अत्यंत। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा अचेत। उपसर्ग क्या होता है बता चुके हैं दोस्तों, आप लोग पिछला वीडियो देखिएगा, क्लियर सब कुछ आपको याद हो जाएगा लगभग। उपसर्ग क्या है, विलोम क्या है, सब कुछ बताए हैं, प्रत्यय क्या है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, अभि उपसर्ग से बनने वाला शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए है अभिमुख, बी है अभियोग, सी है अभिकर्ता और डी है सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा सभी। सभी जो है एकदम करेक्ट आंसर है, यानी डी आंसर बिल्कुल सही है। चलिए दस नंबर देखिएगा, आई प्रत्यय जोड़ने से बना शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए है जयपुरी, बी है अजमेरी, सी है मिठाई और डी है सर्दी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? आई प्रत्यय, प्रत्यय अंत में लगकर शब्द को जो है एक नया शब्द बना देता है। ठीक है, तो चलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? मिठाई। आई में, मिठाई में जो है आई प्रत्यय जोड़ने से बना हुआ है। ठीक है, चलिए ग्यारह नंबर देखिएगा, औ उपसर्ग से बनने वाला शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए है औजार, बी है अवगुण, सी है औचक, डी है सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा सभी। अ उपसर्ग से बनने वाला शब्द क्या है? सभी शब्द अ उपसर्ग से बनने वाले शब्द हैं। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, कमजोरी में कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन ए है ई, बी है री, सी है कम और डी है जोरी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा ई प्रत्यय। कमजोरी में कौन सा प्रत्यय है? ई प्रत्यय लगकर कमजोरी बना हुआ है। चलिए तेरह नंबर देखिएगा, अवधि, अवधि का समानार्थी शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए है भाषा, बी है सीमा, सी है समय और डी है दवाई। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा अवधि का समानार्थी शब्द समय हो जाएगा। समानार्थी यानी पर्यायवाची एक ही बात है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? समय, यानी सी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा।
चलिए चौदह नंबर देखिएगा, अविवाहित का समानार्थी शब्द क्या है? ऑप्शन ए है विधवा, बी है अल्पवयस्क, सी है ज्योति, डी है कुंवारा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा कुंवारा। अविवाहित का समानार्थी शब्द क्या है? कुंवारा। ठीक है, चलिए पंद्रह नंबर देखिएगा दोस्तों, अहंकार का अर्थ है आत्मज्ञान का घमंड, जबकि धर्म का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए है भौतिक घमंड, बी है बल का घमंड, सी है धन का घमंड और डी है विद्वता का घमंड। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा भौतिक घमंड। क्या? भौतिक घमंड। धर्म का अर्थ है भौतिक घमंड। चलिए सोलह नंबर देखिएगा, अत्यंत प्रिय होना अर्थ का सही मुहावरा कौन सा है? यानी अत्यंत प्रिय होना के लिए कौन सा मुहावरा हो सकता है? ऑप्शन ए है नाक का बाल होना, बी है पेट में दाढ़ी होना, सी है आंख का तारा होना और डी है ईद का चांद होना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आंख का तारा होना। क्या हो जाएगा? आंख का तारा होना, यानी सी आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर देखिएगा दोस्तों, अंधी पी से कुत्ता खाए, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए है अंधे व्यक्तियों से दूसरे लाभ उठाते हैं, बी है अंधे असहाय होते हैं, सी है उनके श्रम का लाभ और लोग उठाते हैं और डी है कुप्रबंधन से वस्तु नष्ट होती है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी कुप्रबंधन से वस्तु नष्ट होती है, बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा अठारह नंबर, आंखें दिखाना, इसका मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए है नेत्र परीक्षण कराना, बी है दर्शन देना, सी है डराना धमकाना और डी है सामने देखना। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा डराना धमकाना। आंखें दिखाना का क्या हो जाएगा दोस्तों? डराना धमकाना। चलिए उन्नीस नंबर देखिएगा दोस्तों, <clears throat> कुदाली से खोदता है, इस वाक्य में प्रयुक्त कारक कौन सा है? ऑप्शन ए है करण कारक, बी है कर्म कारक, सी है अपादान कारक और डी है संबंध कारक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कुदाली से खोदता है करण कारक है। क्या है? करण कारक है, यानी ए आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए बीस नंबर देखिएगा, गीता हाथ से मारती है में कौन सा कारक है? ऑप्शन ए है कर्ता कारक, बी अपादान कारक, सी है अधिकरण कारक और डी है करण कारक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? गीता हाथ से मारती है, इसमें भी कौन सा कारक है? करण कारक है। ठीक है, यानी डी आंसर बिल्कुल सही है, करण कारक। चलिए इक्कीस नंबर देखिएगा, तोता डाली पर बैठा है, इस वाक्य में कारक कौन सा है? ऑप्शन ए है संप्रदान कारक, बी है करण कारक, सी है अधिकरण कारक और डी है कर्ता कारक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तोता डाली पर बैठा है, इस वाक्य में अधिकरण कारक है। कौन सा? अधिकरण कारक है, यानी सी आंसर बिल्कुल सही है। चलिए बाईस नंबर देखिएगा, अपमानित होना नाम बोधक क्रिया किसके संयोग से बनी है? ऑप्शन ए है कारक प्लस क्रिया, बी है विशेषण प्लस क्रिया, सी है सर्वनाम प्लस क्रिया और डी है संज्ञा प्लस क्रिया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? विशेषण और क्रिया के संयोग से बनी है अपमानित होना नाम बोधक क्रिया। ठीक है दोस्तों, अगला अगला देखिएगा तेईस नंबर, तेईस है अपूर्ण क्रिया भेद है। ऑप्शन ए है सकर्मक अकर्मक का, बी है द्विकर्मक, सी है अकर्मक, डी है सकर्मक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अपूर्ण क्रिया भेद है सकर्मक अकर्मक का, यानी ए आंसर बिल्कुल करेक्ट इसमें हो जाएगा। चलिएगा दोस्तों अगला देखिएगा, उमा नौकर से दूध मंगवाती है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? ऑप्शन ए है प्रेरणार्थक, बी है अकर्मक, सी है सकर्मक, डी है सहायक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सहायक। क्या हो जाएगा? सहायक। ठीक है, चलिए पच्चीस नंबर देखिएगा, निशांत दौड़ रहा है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? ऑप्शन ए है सकर्मक, बी है प्रेरणार्थक, सी है अकर्मक और डी है यौगिक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा अकर्मक। क्या हो जाएगा? अकर्मक। अकर्मक। निशांत दौड़ रहा है, इसमें अकर्मक क्रिया है। चलिए, नेहा कपड़े धोती है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? ऑप्शन ए है अकर्मक, बी है नामबोधक, सी है संयुक्त और डी है सकर्मक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? नेहा कपड़े धोती है, इसमें जो है सकर्मक क्रिया है। कौन सा क्रिया है? सकर्मक क्रिया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिएगा, मैं खाना खा चुका, इस वाक्य में भूतकालिक भेद इंगित कीजिए। ऑप्शन ए है सामान्य भूतकाल, बी है पूर्ण भूतकाल, सी है आसन्न भूतकाल और डी है संदिग्ध भूतकाल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? पूर्ण भूतकाल। मैं खाना खा चुका, ये क्या है? पूर्ण भूतकाल है, यानी बी आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए 28 नंबर देखिएगा, आंसू का तत्सम शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए है अश्रु, बी है अच्छी, सी है नेत्रजल, डी है सलील। तो आंसू का तत्सम क्या हो जाएगा दोस्तों? अश्रु। क्या हो जाएगा? अश्रु, यानी ए आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए उनतीस नंबर देखिएगा, अगहन, अगहन का तत्सम रूप क्या होगा? ऑप्शन ए है अग्रसन, बी है अग्रहण, सी है आक्रमण और डी है अग्रहायन। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा अगहन का तत्सम अग्रहायन है, यानी डी आंसर बिल्कुल करेक्ट है। चलिए तीस नंबर देखिएगा, अनाड़ी, अनाड़ी का तत्सम क्या होगा? ऑप्शन ए है अन्यत्र, बी है अनार्थ, सी है अट्टालिका और डी है इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा अनार्थ, यानी अनाड़ी का तत्सम क्या हो जाएगा? अनार्थ। बी आंसर बिल्कुल सही है।
चलिए इकतीस नंबर देखिएगा, अलमारी शब्द है। ऑप्शन ए है तत्सम, बी है तद्भव, सी है विदेशज, डी है देशज। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? अलमारी जो है विदेशज शब्द है। क्या है? विदेशज, यानी सी आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए एक बत्तीस नंबर देखते हैं दोस्तों, अस्पताल शब्द है। ऑप्शन ए फ्रेंच, बी अंग्रेजी, सी डच और डी हिंदी। तो अस्पताल किस प्रकार का शब्द है दोस्तों? अंग्रेजी शब्द है। क्या है? अंग्रेजी, यानी बी आंसर बिल्कुल इसका सही हो जाएगा। चलिए तैंतीस नंबर देखिएगा, अरुण, अरुण का पर्यायवाची क्या होगा? ऑप्शन ए है प्रातःकाल, बी है कुक्कुट, सी है सूर्य, डी है कमल। तो अरुण का पर्यायवाची क्या हो जाएगा दोस्तों? सूर्य। इसका सी आंसर बिल्कुल सही है, सूर्य हो जाएगा। चलिए चौंतीस नंबर देखिएगा, आग का पर्यायवाची क्या होगा? ऑप्शन ए है वात, बी है अनिल, सी है अनल, डी है समीर। तो आग का पर्यायवाची क्या हो जाएगा दोस्तों? अनल। क्या हो जाएगा? अनल, यानी सी आंसर बिल्कुल सही है। यानी इसका जो पर्यायवाची हो जाएगा, बहुत सारा पर्यायवाची हो जाएगा, अग्नि, अनल, पावक, दहन, ज्वलन, धूमकेतु, कुशानु, हुतासन, वैश्वानर, सूची, ज्वाला, ये सारे जो है आग के पर्यायवाची शब्द हैं। चलिए पैंतीस नंबर देखिएगा दोस्तों, गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? ऑप्शन ए है गिदड़िन, बी है गिदड़नी, सी है गिदड़ी, डी है गिदड़िया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा पैंतीस का? गिदड़ी। क्या हो जाएगा? गिदड़ी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए छत्तीस नंबर देखिएगा दोस्तों, धैर्यवान का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए है धैर्यवती, बी है धैर्य वाला, सी है धीरता, डी है धैर्यशाल। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा धैर्यवती। क्या हो जाएगा? धैर्यवती। धैर्यवान का स्त्रीलिंग क्या हो जाएगा? धैर्यवती। चलिए सैंतीस नंबर देखिएगा दोस्तों, छात्र का बहुवचन बनाने के लिए क्या जोड़ा जाएगा? ऑप्शन ए है लोग, बी है जन, सी है वर्ग और डी है गण। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा गण। गण यहाँ पर होगा दोस्तों, गण यहाँ पर गण हो जाएगा। इस तरह देख लीजिएगा यहाँ पर गण, तो इसमें छात्र गण यानी गण जोड़ देने पर यह बहुवचन हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिएगा दोस्तों सैंतीस नंबर, अड़तीस नंबर, अड़तीस है दोस्तों, दर्शन शब्द होता है एक वचन, बहुवचन, सदैव बहुवचन, सदैव एक वचन। तो दर्शन शब्द क्या है दोस्तों? सदैव बहुवचन है। क्या है? सदैव हमेशा यानी बहुवचन होता है दर्शन। ठीक है, यानी सी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए उनतालीस देखिएगा, आज दो छात्र अनुपस्थित थे में कौन सा विशेषण है? ऑप्शन ए है संख्यावाचक, बी है सर्वनामिक, सी है परिणामवाचक, डी है गुणवाचक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? संख्यावाचक। क्या है? संख्यावाचक विशेषण है। आज दो छात्र अनुपस्थित थे में संख्यावाचक विशेषण है। चलिए चालीस नंबर देखिएगा, उस घर में कौन रहता है में कौन सा विशेषण है? ऑप्शन ए है सर्वनामिक, बी है गुणवाचक, सी है परिणामवाचक और डी है संख्यावाचक। उस घर में कौन रहता है में कौन सा विशेषण है? तो इसका आंसर हो जाएगा सर्वनामिक विशेषण। क्या है? सर्वनामिक विशेषण। चलिए अगला देखिएगा दोस्तों, राष्ट्रपति भवन में कौन सा संज्ञा है? राष्ट्रपति भवन में कौन सा संज्ञा है? ऑप्शन ए है व्यक्तिवाचक, बी है जातिवाचक, सी है भाववाचक और डी है समूहवाचक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा व्यक्तिवाचक। क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक, यानी ए आंसर बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है दोस्तों, तो ये था आज का 40 हिंदी व्याकरण के प्रश्न। ठीक है दोस्तों, आ, आप लोग जो है जमकर तैयारी कीजिए, आप लोगों का जल्द ही एडमिट कार्ड आने वाला है। ठीक है दोस्तों, और टेलीग्राम से जरूर जुड़िए दोस्तों, वहाँ पर सारे पीडीएफ बिल्कुल फ्री मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई सोच के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.